नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त डॉक्टर आशीष आज के इस विशेष कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के विशेष कार्यक्रम में मैं आपको बताऊंगा कि सेंसिटिव glance क्या है। दोस्तों, मेरी क्लिनिकली प्रैक्टिस में मैंने देखा है कि जो जल्दी डिस्चार्ज होता है पुरुषों में, उसका आजकल जो सबसे बड़ा कारण देखने में आ रहा है वो सेंसिटिव glance है। दोस्तों, सेंसिटिव glance को मैं बहुत ही आसान भाषा में आपको समझाऊंगा, एक चित्र के माध्यम से बताऊंगा सेंसिटिव glance के लक्षण, इसके कारण और इसकी बेस्ट homeopathic दवाई कौन सी है, कौन सी वे बेस्ट homeopathic दवाइयां हैं जिनसे हम अपने जल्द स्खलन की समस्या को, जल्दी डिस्चार्ज की समस्या को हमेशा के लिए ठीक कर सकते हैं। क्योंकि इसका सबसे बड़ा कारण सेंसिटिव glance है। सेंसिटिव glance को आज पूरी तरीके से समझेंगे, तो बने रहिए मेरे इस वीडियो में। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह आपसे निवेदन करूंगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और उसके साथ साथ बेल का आइकन ज़रूर दबाएं। तो दोस्तों, अगर आपको भी जल्दी डिस्चार्ज होने की समस्या है तो आज सेंसिटिव glance के टॉपिक को पूरा ज़रूर समझें। जैसे कि मैंने इसको आसानी से समझाने के लिए आपको ये चित्र बनाया है। ये हमारा पेनिस है, इसका जो ये ऊपर वाला हिस्सा है, ये जिसे glance बोलते हैं, जब ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाता है, हद से ज़्यादा सेंसिटिव हो जाता है, तो इसको सेंसिटिव glance बोलते हैं। तो ये जल्दी शीघ्र पतन होने का सबसे बड़ा कारण है। आजकल जो पुरुष रोगी हमारे पास आ रहे हैं उनमें हम देखते हैं कि जो सबसे बड़ा कारण जल्दी स्खलन का है वो सेंसिटिव glance है। अब जानेंगे कि सेंसिटिव glance के लक्षण आखिर क्या-क्या हैं। तो आप देखोगे कि जो ये हमारा glance है ऊपर का, ये बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव हो जाता है। ऐसे में सबसे पहला जो लक्षण आता है वो आता है छूने से झंझनाहट। जब इसको हम टच करते हैं, glance को टच करते हैं या हमारी फीमेल पार्टनर इसको टच करती है, तो एक प्रकार की झंझनाहट सी पूरी बॉडी में हो जाती है। टच तो glance को करते हैं लेकिन पूरी बॉडी में इसकी झंझनाहट फैल जाती है, यानी एक करंट सा हमें लगता है। तो ये सेंसिटिव glance का सबसे पहला लक्षण है। दूसरा लक्षण है दोस्तों इसका है कपड़े की रगड़ से स्खलन। अगर आपको मात्र कपड़े की रगड़ लगने से, आप बिस्तर पर लेटे हो, कपड़े की रगड़ लगने से आपको डिस्चार्ज हो जाता है, तो ये सेंसिटिव glance का दूसरा लक्षण है कि मात्र कपड़े की रगड़ लगने से ही डिस्चार्ज हो जाता है। तीसरा लक्षण है इसका दोस्तों दर्द के साथ गुदगुदी, ये इसका विशेष लक्षण है। अगर आपको छूने से उसमें दर्द हो रहा है और दर्द के साथ साथ एक गुदगुदी सी भी हो रही है, तो ये सेंसिटिव glance का तीसरा लक्षण है कि दर्द और गुदगुदी इसमें साथ साथ होते हैं। तो दोस्तों इसका हम चौथे लक्षण को समझेंगे। इसका चौथा लक्षण है योनि को छूते ही स्खलन।
अगर आप अपने फीमेल पार्टनर से संबंध बनाने की कोशिश करते हो तो इसका ये सबसे बड़ा लक्षण है कि योनि के मुख को छूते ही आपका शिश्न जैसे ही योनि के मुख को छूता है उसका स्खलन हो जाता है, यानी टच करने मात्र से स्खलन हो जाता है या एंटर करते ही स्खलन हो जाता है। तो ये सब कारण सेंसिटिव glance के हैं, क्योंकि हमारा glance बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो गया है। दोस्तों, इस सेंसिटिव glance के कई लक्षण हो सकते हैं। ये हमको बचपन से भी हो सकता है, हो सकता है हमारी पीढ़ियों में ये बीमारी चली आ रही हो, हो सकता है ये हस्तमैथुन के कारण भी हो जाता है। अगर आपने बहुत ज़्यादा मास्टरबेशन किया है तो उसके कारण भी सेंसिटिव glance की प्रॉब्लम हो सकती है, या आपको कोई स्किन प्रॉब्लम है, आपको कोई एलर्जी है, या आपके शिश्न के अंदर यहाँ सफ़ेद सफ़ेद रंग का मैल जमा हो जाता है, आपके शिश्न के ऊपर लाल लाल दाने से हो गए हैं, तो ये भी सेंसिटिव glance के लक्षण हैं। तो स्किन में एलर्जी के कारण भी हो सकता है, किसी दवाई के साइड इफेक्ट के कारण भी हो सकता है, बहुत अधिक मास्टरबेशन करने की वजह से भी हो सकता है। दोस्तों, कुछ पुरुषों में तो इसके चारों लक्षण आ जाते हैं, ये चारों लक्षण, और किसी में दो ही लक्षण आते हैं, किसी में एक ही लक्षण आता है। तो आप ठीक से समझ लीजिए, अगर आपको छूने से झंझनाहट हो रही है तो आपको डेफिनेटली सेंसिटिव glance है। अगर आपको कपड़े की रगड़ से स्खलन हो रहा है तो डेफिनेटली सेंसिटिव glance है। लेकिन अगर आपको योनि को छूते ही स्खलन हो रहा है तो हो सकता है आपको दूसरी प्रॉब्लम हो। और इसका जो तीसरा लक्षण है दर्द के साथ गुदगुदी, ये भी सेंसिटिव glance का मेन लक्षण है। तो अगर आपको इसमें से पहला, दूसरा, तीसरा, इनमें से कोई लक्षण है तो आपको सेंसिटिव glance की प्रॉब्लम है। तो दोस्तों, सेंसिटिव glance की प्रॉब्लम को हमेशा के लिए ठीक करने के लिए आज आपको बताऊंगा तीन ऐसी homeopathic औषधि जिनको अगर आप लेना शुरू करोगे और लगातार एक से दो महीने तक इनका सेवन करोगे तो आपकी सेंसिटिव glance की प्रॉब्लम हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं उन homeopathic दवाइयों के बारे में जिनसे आपकी सेंसिटिव glance की प्रॉब्लम हमेशा के लिए ठीक हो सकती है। इसके साथ साथ दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा उन दवाइयों को खाने का तरीका, कैसे आपको दवाई खानी है, क्या क्या आपको परहेज रखना है, इसलिए आप ये पूरा वीडियो ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, बता देता हूँ आपको homeopathic ट्रीटमेंट। तो जो सबसे पहली homeopathic दवाई हमको सेंसिटिव glance में लेनी है, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका नाम है कैलेडियम। इसको हमको 200 की पोटेंसी में लेना है, 200 सी एच। दोस्तों, कैलेडियम 200 सी एच को हमको चार बूंद सुबह, चार बूंद शाम को, यानी दो समय केवल लेना है, चार बूंद सुबह, चार बूंद शाम को। दूसरी दवाई जो हमें इस्तेमाल करनी है, इसका नाम है शीनाबेरिस। शीनाबेरिस को भी 200 पोटेंसी में चार बूंद सुबह, चार बूंद शाम को। दोस्तों, तीसरी दवाई जो हमें इस्तेमाल करनी है, इसका नाम है कोनियम मैक।
ये भी 200 पोटेंसी में, इसकी भी चार बूंद सुबह, चार बूंद शाम को। दोस्तों, ये तीनों दवाई हमको साथ साथ इस्तेमाल करनी है। जैसे सबसे पहले तो हमने कैलेडियम की चार बूंदें अपने मुंह में डाल ली, उसके 10 मिनट के बाद हमने सीनाबायरिस की चार बूंदें अपने मुंह में डाल ली, उसके फिर 10 मिनट के बाद हमने कोनियम मैक की चार बूंदें अपने मुंह में डाल ली। दोस्तों, ये दिन में दो बार सुबह शाम इसी प्रकार हमको लेनी है। आप ध्यान रखें कि आपकी बीमारी कैसी चल रही है। अगर आपको पंद्रह दिन की दवाइयों में पूरा आराम मिल जाता है तो आप अपनी दवाइयाँ बंद कर दें। अगर आपको एक महीने की दवाई में पूरा आराम मिल जाता है तो एक महीने के बाद आप अपनी दवाई बंद कर दें। आप अधिक से अधिक इस दवाई को दो महीने तक इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दो महीने में कितना भी पुराना सेंसिटिव glance हो तो यह आपकी समस्या हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, ये बहुत ही बेहतरीन homeopathic दवाई आज के वीडियो में मैंने आपको बताई है। तीनों दवाइयों का कॉम्बिनेशन, तीनों दवाइयों को 10-10 मिनट के अंतर पर हमको सुबह शाम दो टाइम लेना है। अब मैं आपको परहेज बता देता हूँ कि आपको क्या-क्या नहीं खाना है। दोस्तों, आपको सेंसिटिव glance की दवाइयाँ खाते समय आपको कच्चा लहसुन नहीं खाना है, कच्चा प्याज नहीं खाना है, तली भुनी हुई चीज़ें नहीं खानी है, जैसे बाज़ार की तली भुनी हुई चीज़ें होती हैं, मांस मछली नहीं खानी है, खटाई नहीं खानी है, खट्टी चीज़ें नहीं खानी है। तो ये सब चीज़ आपको नहीं खानी है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि आपको क्या खाना है। आप अपने खाने में मौसम के फलों को ऐड कीजिए, अधिक से अधिक हरी सब्जियाँ खाइए, सलाद खाइए, तो इससे आपकी दवाई बहुत ही अच्छा काम करेगी। उसके साथ साथ आपको जो परहेज बताया गया है उसका परहेज रखिए, तो दवाइयाँ बहुत अच्छा काम करेगी। दोस्तों, अगर हो सके तो सुबह की दवाई आप खाली पेट लीजिए, खाली पेट homeopathic दवाई बहुत अच्छा काम करती हैं। शाम को खाने के बाद यानी खाने के 30 मिनट बाद आप इन दवाइयों का इस्तेमाल कीजिए तो आपके लिए बहुत ही अच्छा है। तो दोस्तों, मैं अपने channel पर पुरुषों की समस्याओं को लेकर अपने वीडियो बनाता रहता हूं। अगर आपको भी कोई समस्या है तो आप मुझे व्हाट्सएप पर कमेंट कर सकते हैं और मुझसे सलाह ले सकते हैं। तो अगर आप मुझसे व्यक्तिगत सलाह लेना चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सएप पर कमेंट कीजिए, मैं आपको उसका आंसर ज़रूर दूंगा। तो आज का ये वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। आपको मेरा नमस्कार।